Welcome to Telly Updates. Subscribe for all Naagin updates. Naagin 5 का नया प्रोमो आ गया है, जिसमें दिखाया गया है कि बहरूपिया वीर बानी को रुद्राक्ष के जाल में फंसाकर उसे गिराने की कोशिश करता है ताकि बानी ज़मीन में दफन हो जाए और उसका पीछा ना करे। बहरूपिया वीर जैसे बोलता है कि उसने बानी को रुद्राक्ष के जाल में फंसा दिया है, जिसके बाद भी बानी बहरूपिया का पीछा कर लेती है। जय जो वीर का रूप ले लेता है वो गुफा में रहता है। तब बानी उसे देख लेती है और उसे ये लगता है कि वहाँ वीर है जो बानी को फंसाने की कोशिश कर रहा है और बानी उसे फिर से गलत समझ लेती है। वहीं आने वाले एपिसोड में हमें ये भी देखने मिलने वाली है वीर और बानी में गलत फहमी बढ़ती हुई। बानी वीर का कॉलर पकड़ लेती है और बोलती है कि वीर ने बानी को आधी रात में पूल के सामने क्यों बुलाया और वहाँ चाकू क्यों पड़ा हुआ है और आखिर वीर बानी के साथ करना क्या चाहता है। बानी ये भी बोलती है कि आखिर वीर ने ऐसा क्या किया है जो बानी को खुद पर काबू नहीं है। तब वीर गुस्से में बानी से कहता है कि उसने बानी को वहाँ नहीं बल्कि बानी ने ही वीर को वहाँ बुलाया। वीर ये भी बोलता है कि वो जय की बाहों में थी और उससे बातें कर रही थी। वीर जलेसी में बोलता है कि बानी वहाँ जय के साथ खड़ी थी और बोल रही थी कि वो वीर से नफरत करती है और वो उसके साथ नहीं रहना चाहती बल्कि जय के साथ रहना चाहती है। तो ये सब होगा जय और मयूरी का प्लान ताकि बानी और वीर में मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो और वो दोनों दूर हो जाए, जिससे जय को मौका मिल जाएगा कि वो बानी पर हमला करवा सके। वहीं आने वाले एपिसोड में हमें बानी दुल्हन के रूप में भी दिखेगी और सब पार्टी कर रहे होंगे। क्या ये सब मीरा और बानी का प्लान है ताकि वो वीर की सच्चाई सामने ला सके जो एक बहरूपिया बना हुआ है, या फिर कोई और नया इंटरेस्टिंग ट्रैक आने वाला है? ये सब देखना हमारे लिए काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो क्या आप सब एक्साइटेड हैं नागिन के आने वाले नए ट्विस्ट एंड टर्न्स के लिए? हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको नागिन की सारी एक्सक्लूसिव अपडेट्स मिलती रहे।